Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the central highlands के बारे में। Central Highlands क्या है इस चीज को समझिए, अच्छी तरह से समझिए। देखिए, सबसे पहली चीज तो क्या है कि जो हम ब्रॉड डिवीजन अगर देखें हम, तो ब्रॉड डिवीजन क्या है हमारा? तो ब्रॉड डिवीजन में हमने देखा कि हाँ, जो पूरा का पूरा पेनिनसुला प्लेट्यू है आपका, तो पेनिनसुला प्लेट्यू को आप तीन पार्ट में सब डिवाइड करके पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे ये पेनिनसुला प्लेट्यू था पूरा, तो इसको आप क्या करने वाले हैं, तीन पार्ट में सब डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट आपका डेक्कन ट्रैप हो गया, दूसरा पार्ट आपको ये सेंट्रल हाईलैंड है, और तीसरा पार्ट है नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू, जहां पे हम, अ, मेघालय और करबी आंगलोंग के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी सब भूल जाओ और ये ध्यान रखो कि ये सेंट्रल हाईलैंड, ठीक है, सेंट्रल हाईलैंड मतलब क्या है कि कंट्री के सेंटर में जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ है उनके बारे में पढ़ने वाले हैं, सिंपल सी चीज है, ठीक। पोजीशन सबसे इंपॉर्टेंट है, चलो पोजीशन समझते हैं। देखो तो ये है सेंट्रल हाईलैंड, ठीक, ये है सेंट्रल हाईलैंड। अब ऐसे ड्राइंग बना के मत आ जाना, बोलता कि सर ने बताया था ये है सेंट्रल हाईलैंड, उसे आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। Write a short note on central highland, explain the geographical location of central highland. तो अब आप क्या लिखेंगे, क्वेश्चन इस तरह से अगर आता है तो, तो क्वेश्चन यहां से आपका ये सारे पार्ट्स आपको मिल जाएंगे। They are bounded to the west by the Aravalli range, ठीक है, अरावली रेंज जो है वेस्ट में है उनके, कैसे, तो ये देखो यहां वेस्ट में यहां पे अरावली रेंज देखने को मिलेगी आपको, अरावली माउंटेन जो है वो राजस्थान में जो है ना वो वाले। अब क्या है, the Satpura range is formed by a series of scarped plateau on the south, generally at an elevation varying between 600 to 900 metre above the, above the mean sea level. तो आपने वेस्ट में देख लिया अरावली रेंज है, साउथ में क्या है, सतपुड़ा रेंज है, साउथ में सतपुड़ा रेंज है। यहाँ पे साउथ में आपको सतपुड़ा रेंज मिल गई जिसकी हाइट मतलब, अ, 600 से 900 मीटर के, अ, एलिवेशन पे है, और इस तरह से वेस्ट और साउथ आपको समझ में आ गया। अब क्या है, और अगर पीछे देखें तो the extension, the extension of peninsula plateau can be seen as far as Jaisalmer in the west. और ये जो एक्सटेंशन है ना पेनिनसुला, अ, सॉरी, ये जो एक्सटेंशन है, हाँ पेनिनसुला प्लेटू का जो एक्सटेंशन है, क्योंकि सेंट्रल हाईलैंड किसका पार्ट है, सेंट्रल हाईलैंड पेनिनसुला प्लेटू का पार्ट है, तो इसका एक्सटेंशन आपको कहां तक देखने को मिल जाएगा। इसका एक्सटेंशन की अगर हम बात करें तो आपको, अ, जैसलमेर जो है, डेजर्ट जो है राजस्थान में, वहां तक देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? आगे देखो और क्या है, तो, अ, मैं ये मिटा नहीं रहा हूं, इरेज नहीं कर रहा हूं, I hope आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहा है ये, समझ लो जरा, क्योंकि वहां पे फिर पिक्चर में क्या सही तरह से आप विजुअलाइज कर पाओगे। ये हो गया। अ, अब देखो यहां पे क्या है कि जैसलमेर तक जब ये पहुंचा है ना पेनिनसुला प्लेटू में, तो नीचे प्लेटू है, ऊपर क्या है, अ, सैंड ड्यून्स देखने को मिलेगी आपको। तो where it has been covered by the longitudinal sand ridges, ठीक है, मिट्टी के, अ, रेत के टीले हैं, रेत के टीले वो एक स्पेसिफिक फीचर बनाते हैं। क्या बनाते हैं, sand ridges and crescent shaped sand dunes called barchans. Barchans के बारे में आपने नाइन्थ में भी पढ़ा है, और अभी आगे जब हम, अ, ग्रेट इंडियन डेजर्ट को पढ़ेंगे इसी चैप्टर में, तब और मैं आपको बार्चन्स बहुत अच्छी तरह से बता दूंगा, घबराना मत इससे, ठीक है। इसको अभी थोड़ा ध्यान रखो बस कि हाँ बार्चन्स बनते हैं कहां पे, डेजर्ट में बनते हैं। An eastern extension of central highland is formed by Rajmahal hills to the south of which lies the Large reserves of mineral resources in the Chota Nagpur plateau. अब देखो जरा इसकी बाउंड्री पैक कर देते हैं हम, ठीक है। तो अब यहाँ पे तो क्या है, उधर ऊपर तो नदर्न प्लेन आ जाएगा, ठीक है, ऊपर नदर्न प्लेन आ जाएगा जो आपने पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हो नदर्न प्लेन के बारे में। लेकिन अगर आगे जाओगे आप, इसका ईस्टवर्ड एक्सटेंशन जो है तो यहाँ पे राजमहल हिल्स है और यहाँ है छोटा नागपुर प्लेटू, राजमहल हिल्स और छोटा नागपुर प्लेटू, ये समझ लो जरा अच्छे से, ठीक है। ये, ये जो सारे डिवीजन है, सब डिवीजन, वो मैं आपको भी और आगे बताऊंगा कि सतपुड़ा रेंज कैसे, जैसे यहाँ पे क्या है कि विंध्याचल, सतपुड़ा और बीच में नर्मदा है, तो सतपुड़ा रेंज जो है पूरी, सतपुड़ा रेंज में महादेव हिल्स, ठीक है, मेकाल रेंज, आपको और भी अलग अलग हिल्स देखने को मिलेगी। यहाँ पे है छोटा नागपुर प्लेट्यू जैसे, और छोटा नागपुर प्लेट्यू के ऊपर आपको क्या मिल जाएगी, राजमहल हिल्स। तो अब आप देखो तो सेंट्रल हाईलैंड भी क्या है, तीनों तरफ से घिरा हुआ, इस तरफ नदर्न प्लेन आ गए, तो एक सेंस में देखा है चारों तरफ से क्या है, चारों तरफ से घिरा हुआ है। जिस तरह से आपको ये डेक्कन प्लेटू का मैंने बताया था कि ये भी क्या है, एक ट्रैप की तरह है, तो उसी तरह से ये भी है, ठीक है। ये आपको कहानी पूरी क्या रखना है, ध्यान में रखना है कि पोजीशन हमने समझ ली है, पोजीशन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखो क्या है, the central highlands, ठीक है, the central highlands has undergone metamorphic processes. Central highland बहुत सारे मेटामॉर्फिक प्रोसेसेस को, अ, फील कर चुका है, ठीक है। It had gone under, uh, many metamorphic processes. Metamorphic क्या होता है सर? मेटामॉर्फिक को समझो जरा। जैसे आपने रॉक साइकिल पढ़ा ना, सेवंथ class में पढ़ा होगा, बोलोगे सर टेंथ का भूलने लगे आप तो सेवंथ की बात कर रहे हो, चलो समझा देते हैं। रॉक साइकिल में क्या होता है कि आप देखते हो कि जो नई रॉक बनती है, नई रॉक कहां से बनेगी, तो मान, मान लो कि वॉल्केनिक इरप्शन के बाद में रॉक फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, जो लावा बाहर आया तो रॉक बनेगा, वो इग्नियस रॉक हो गया। अब इग्नियस रॉक क्या होगी, अब इग्नियस रॉक जो है तो वो, अ, वियर एंड टीयर के बाद में सेडिमेंट्री बन जाएगी, टूट जाएगी, ठीक है। टूटने के बाद में क्या होगा, डिपॉजिट हो जाएगी कहीं पे। अब डिपॉजिट हो जाएगी और वो जो डिपॉजिटेड रॉक है उसके ऊपर मतलब इग्नियस, सेडिमेंट्री और फिर मेटामॉर्फिक बनेगी। वो मेटामॉर्फिक कैसे बनेगी, तो जब वो मेटामॉर्फिक प्रोसेसेस के थ्रू अंडरगो होती है। मेटामॉर्फिक प्रोसेसेस मतलब क्या है कि एक्सट्रीम हीट, टेम्परेचर, रेनफॉल, इन सारी चीजों को जब वो फील करती है, इन सारी चीजों से जब वो क्या होती है, अ, अ, मतलब गुजरती है वो जमीन, तब वो क्या होती है, मेटामॉर्फिक रॉक बनती है। मेटामॉर्फिक रॉक में जैसे आपको क्या देखने को मिल जाएगा, मार्बल देखने को मिलेगा। अब आप बोलोगे सेंट्रल हाईलैंड में मार्बल कहां दिखता है सर, तो मैं आपको बताता हूं, नर्मदा रिवर जो है, ठीक है, तो बेड़ा घाट वगैरह जो है जहां से नर्मदा रिवर निकलते हुए आती है जॉर्ज बनाते हुए, तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, वहां पे आपको मार्बल देखने को मिलेगा। जबलपुर में जो घाटियां हैं वहां पे आपको मार्बल देखने को, अ, मार्बल देखने को मिलेगा। तो इस सेंस में क्या है कि मेटामॉर्फिक प्रोसेसेस के चलते क्या होता है, which can be, uh, corroborated. Corroborated क्या है, देखो ये शब्द Geography में बार-बार आएगा। कोरोबरेटेड मतलब कि जब आप किसी चीज को किसी एविडेंस को, मतलब अपने पॉइंट को किसी एविडेंस के साथ सपोर्ट करते हो, ठीक है। तो जैसे हम बोलते हैं कि my theory can be corroborated with, uh, these examples, तो उस तरह से क्या है कि आप अपने आर्ग्यूमेंट को जब क्या करते हो, किसी चीज के साथ रिलेट करवाते हो ना वो। तो अब हम किस चीज को देख के ये बोलेंगे कि हाँ ये जो रॉक है यहाँ की सेंट्रल हाईलैंड की, it had undergone many metamorphic processes, तो what are the evidences do you have? तो ये हम इस बेसिस पे कह सकते हैं which can be corroborated by the presence of metamorphic rocks, क्योंकि यहाँ पे मेटामॉर्फिक रॉक मिलती है, इस कारण से मेटामॉर्फिक प्रोसेस के थ्रू अंडरगो गया हुआ है, ठीक है। तो क्या है मेटामॉर्फिक रॉक्स, जैसे मार्बल, स्लेट, ठीक है, जेनिस, तो ये सारी आपको अलग-अलग क्या है मेटामॉर्फिक रॉक्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। क्लियर है, ये हो गया, हम ये भी क्लियर है। अब इधर देखते हैं क्या है, तो the general elevation of central highlands. अब ये सेंट्रल हाईलैंड्स की आपने पोजीशन देख ली है। अब सेंट्रल हाईलैंड की एलिवेशन की अगर बात करें तो कितनी ऊंची है, कहां तक है, क्या है, तो the general elevation of central highlands is 700 to 1000 metre above the mean sea level. Mean sea level से इतना ऊपर है ये। मीन सी लेवल मतलब क्या है, तो मीन सी लेवल जैसे अगर आप देखेंगे, समझेंगे इस चीज को अच्छे से समझना कि ये समुद्र जो है ना, तो समुद्र की आप जो मतलब कह सकते हो समुद्र का पानी जो है तो उसका एक मीन सी लेवल बनाए, तो हाई राइज मतलब कभी-कभी टाइड्स बड़ी भी होती है, नीचे भी होती है, तो एक जो मीन सी लेवल बनाते हो आप, उससे फिर आप जमीन को देखते हो तो जमीन हमेशा ऊपर ही रहेगी ना, अगर नीचे होगी तो समुद्र का पानी नहीं घुस जाएगा जमीन में, तो इस कारण जमीन ऊपर रहती है। तो अब क्या है 1 मीटर 2 मीटर, तो इस तरह से अगर देखा जाए तो इसकी जो एवरेज हाइट है वो कितनी है मीन सी लेवल से 700 से 1000 metre above the mean sea level. अब मैं बार-बार ये छोटी-छोटी चीजें नहीं बताऊंगा, और तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरे लेक्चर्स कंटिन्यूअसली फॉलो करते हैं, कंटिन्यूअसली मतलब एक सीरीज में, क्योंकि क्या होता है Geography सिर्फ ये नहीं कि इस टॉपिक को पढ़ा के हम खत्म कर दें, ठीक है, समझना इस चीज को, Geography सिर्फ यहां तक सीमित नहीं है। Geography का कोई भी सब्जेक्ट सिर्फ यहां तक सीमित नहीं है कि आपको एक वीडियो में सारी चीजें समझ में आ जाएगी, क्योंकि ये जो जैसे अब ये कीवर्ड बन गया मीन सी लेवल, यहां तो मैंने बता दिया, अब आगे भी आएगा, अब कोई सीधे आगे वाले वीडियो पे टपकता है तो उसको मीन सी लेवल पता नहीं होगा, तो दिक्कत ये होती है। तो मैं आपसे, अ, मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपसे, ठीक है, विनती कर लेता हूं चलो, कि आप एक सीरीज में देखा करो चीजें, मतलब स्टार्टिंग से एंड तक देखा करो, तब ऐसा लगा कि हाँ यार कुछ देखा है, अब समझ में आया, ठीक। आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं, वो आप ही के, अ, आराम के लिए कर देते हैं कि वीडियोस को हम स्प्लिट कर देते हैं, ताकि क्या हो कि जिसको जो टॉपिक समझ नहीं आया फिर से रिवाइज करना है तो वो आसान हो जाती है चीजें। बाकी इसको सबको एक साथ एक सीरीज में देखा करो, मजा आएगा, ठीक है। ये हो गया। तो जनरल एलिवेशन इतना है, 700 से 1000 मीटर ऊपर है, ठीक। It slopes towards the north and north eastern direction. ये मजेदार चीज है क्या कि ये जो प्लेट, अ, सेंट्रल हाईलैंड वाला पार्ट है, पेनिनसुला प्लेटू में जो सेंट्रल हाईलैंड वाला पार्ट है, ठीक है, थोड़ा विजुअलाइज करो, आंखें बंद करके भी कर सकते हो लेकिन दिखेगा नहीं फिर आपको। तो ये सेंट्रल हाईलैंड है मान लो। अब सेंट्रल हाईलैंड जो है, तो सेंट्रल हाईलैंड कैसा है, स्लोप उसका ऐसा है, समझ रहे हो। मैंने आपको डेक्कन प्लेटू का स्लोप बताया था, जैसे ये क्या, ये इंडिया है, इंडिया में डेक्कन प्लेटू का स्लोप, अ, स्लोप कैसा है, ऐसा है थोड़ा सा, ठीक है। वो क्या हो रहा है, ईस्टवर्ड स्लोप कर रहा है, इसलिए हम क्या देखते हैं कि रिवर जो है वो इस तरफ ऐसे फ्लो कर जा रही है। अब मैं आपको क्या कह रहा हूं कि सेंट्रल हाईलैंड जो है, सेंट्रल हाईलैंड का स्लोप कैसा है, सेंट्रल हाईलैंड का स्लोप थोड़ा सा ऐसा है, समझ रहे हो। सेंट्रल हाईलैंड जो है, तो अगर ये सेंट्रल हाईलैंड है उसका स्लोप ऐसा नॉर्थवर्ड है, इस तरफ से झुका हुआ है वो, नॉर्थवर्ड क्या है, टिल्टेड है, ठीक। तो it slopes towards the north and north eastern, north में और नॉर्थ ईस्टर्न में तो कुछ ऐसा झुका हुआ है।
विजुअलाइज कर लिया ना अच्छे से? नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में ऐसा थोड़ा सा झुका हुआ है। अब आप बोलोगे कैसे पता चल, तो कैसे पता चला, उसका इंपैक्ट भी समझाता हूं कैसे और सारी कहानी समझाता हूं। तो अब क्या होता है कि हमने यहां, यहां देखा कि रिवर्स इस तरफ फ्लो कर रही है तो हम कह रहे हैं कि स्लोप इस तरफ है। वैसे ही क्या होता है कि यहां पे जितनी भी रिवर्स सेंट्रल हाईलैंड से ओरिजिनेट हो रही है तो वो उस तरफ ही जा रही है। किस तरफ? उस तरफ, इस तरफ नहीं चलेगा। डायरेक्शन बताओ सर, ठीक है, आप खुद ही तो बोलते हो डायरेक्शन डायरेक्शन, तो नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में जा रही है। सपोज यहां पे आप देखोगे तो आपको चीजें अब और बेहतर तरह से क्लियर हो जाएगी, ठीक। मान लो क्या ये इंडिया है पूरा, ठीक है, ये नीचे चले गया, ये भी नीचे चले गया, ये इंडिया है। अब ये जो पार्ट है पूरा, तो अब यहां पे क्या है, विंध्याचल है, मतलब विंध्या रेंज है, विंध्या रेंज है, नीचे सतपुड़ा और, अ, मतलब नीचे सतपुड़ा, उसके नीचे फिर डेक्कन प्लेटू आ जाएगा। तो यहां से नर्मदा निकल गई मान लो ये, ठीक है, ये नर्मदा निकल गई। अब आपके मन में पहला डाउट तो यह आ गया सर झूठ बोल रहे हो आप, नर्मदा तो इधर बहते हुए जा रही है, स्लोप इस तरफ बता रहे हो। तो नर्मदा इस तरफ इसलिए बहते हुए जा रही है क्योंकि नर्मदा रिफ्ट वैली के बीच में, दो पहाड़ों के बीच में से निकल रही है वो, तो उसका तो अपना ही एक क्या है, डायरेक्शन है, ठीक है। नर्मदा इज एन एक्सेप्शन, तो उसको हम आगे बढ़ेंगे, क्लियर। अभी क्या है, अभी आप यहां पे देखोगे तो यहां से जितनी भी रिवर्स ओरिजिनेट हो रही है ये सब किधर जा रही है, देखो ये सारी रिवर्स किधर जा रही है, नॉर्थ में जा रही है या फिर नॉर्थ ईस्ट में जा रही है। तो जैसे चंबल रिवर जो, चंबल रिवर एक बड़ी रिवर है, चंबल की ट्रिब्यूटरीज अगर आप देखोगे काली सिंध है, ठीक है, पार्वती है, फिर उसके बाद में बेतवा है, केन है, तो ये सारी रिवर्स क्या है जा जाके किसमें मिल गई, यमुना में, और ये यमुना बाद में जाके किसमें मिल जाएगी, गंगा में। यहाँ पे ड्रेनेज चैप्टर आधा तो यहीं पे पढ़ लिया आपने, ठीक। तो इस सेंस में हम क्या कह सकते हैं कि इसका स्लोप किस तरफ है, नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न स्लोप है। आ गया समझ में? बढ़िया, मुस्कुरा रहे हो देखो। तो इसका इंपैक्ट ये होता है कि tributaries joining north and, uh, northern rivers originate here. तो जितनी भी नदर्न रिवर्स में ट्रिब्यूटरीज जो, uh, ज्वाइन कर रही है वो सारी की सारी यहाँ पे ओरिजिनेट होती है और उस कारण से वो नॉर्थ में ही बहते हुए जाती है, ठीक। तो most of the tributaries of river Yamuna have their origin in Vindhya and Kaimur range, ठीक है, विंध्या रेंज के साथ में जो लगी हुई माउंटेन रेंज है। अब यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, जैसे क्या है तो बानस, ठीक है, Banas is the only significant tributary of river Chambal that originates from the Aravalli in the west, ठीक है। अब एक रिवर लेकिन एक्सेप्शन है यहाँ पे, जैसे अगर आप देखोगे तो सारी रिवर क्या है, विंध्या रेंज से ओरिजिनेट हो रही है और नॉर्थ की तरफ जा रही है। एक रिवर लेकिन ये देख रहे हो तो ठीक है, ये बानस रिवर जो है तो ये कहां से आ रही है, अरावली से आ रही है। अरावली से ओरिजिनेट होके उधर आके बोलती है कि चलो मैं भी सखी तुम्हारे साथ चलती हूँ यमुना रिवर पे, ठीक है। ये पूरी कहानी है, क्लियर, ये हो गया सारा। अब देखो क्या है, तो अब टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। और तो आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई है, ठीक है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। हमने सेंट्रल हाईलैंड वाला पार्ट भी पढ़ लिया, तो हम जो ब्रॉड लेवल पे पेनिनसुला प्लेटू पढ़ रहे हैं तो उसमें डेक्कन प्लेटू और डेक्कन प्लेटू के साथ साथ हमने सेंट्रल हाईलैंड भी डिस्कस कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में जो हम तीसरा पार्ट है, तीसरा डिवीजन है, कौन सा है वो, वो नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू जो है, तो मेघालय कार्बी आंगलोंग प्लेटू जो है उन्हें डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है? किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे आपको इसी तरह से class फोर्थ से Class 12th तक, ठीक है, आप class फोर्थ में पीछे जाने से तो रहे, आप इलेवेंथ में आ गए हो, तो आप क्या करना, अपने जूनियर्स को जरूर बता देना magnet brains के बारे में, और साथ ही साथ जो एक class के सीनियर्स हैं ट्वेल्थ में उन्हें भी बता दीजिएगा। Complete syllabus free of cost video lectures के फॉर्मेट में Available है, क्वालिटी कंटेंट के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.